कि हैं फलो दोस्टो मैं हूँ विनोट के मानी और यह चैनल पर हम बाद करते हैं मैं इस लाइफ स्टाइल के बारे में स्टाइलिंग फ्रिटनेस ग्रूमेंग हार टॉपि cauliflower करते वह और आज हम बात करना वाले हैं और उसके क्या benefits होंगे पर आज जो क्वेरी है वो डिफरेंट थोड़ी सी यह जो Instagram follower है इनका नाम अशोक इन्हों ने मुझे direct message किया और उन्होंने थोड़ा से explain कि अपनी situation कि उनके लिए breakfast करना थोड़ा मुश्किल है उन्होंने ट्राइ किया है पर उनसे हुआ नहीं वह तो उनका सवाल यह है कि क्या वह ऐसा कर सकते हैं कि breakfast करें लंच करें और डिनर स्किप करें is it going to give the same benefits जो intermittent fasting में breakfast कि करने से होते हैं कि देखिए पहली बाग intermittent fasting is about fasting for the majority of the day और इससे कोई फरक पड़ेगा क्या कि अगर आप breakfast कर रहे हैं और लंच कर रहे हैं और डिनर स्किप कर रहे हैं तो इसके के लिए फिजबल है कि breakfast लें लंच लें डिनर स्किप करें लेकिन आपका 16 घंटे का फास्ट रहे तो ऐसा कर सकते हैं क्या येस बिल्कुल कर सकते हैं आपको पूरे benefits मिलेंगे जो अगर आप डिनर स्किप कर रहे हैं 16 घंटे का फास्ट कैसे भी आप कंप्लीट कर रहे हैं आपको benefits definitely मिलेंगे ठीक है weight loss में help होगी definitely होगी तो क्या weight loss में तो इससे क्या weight loss में help होगी अगर आप डिनर स्किप कर रहे हैं और इंटर्मेटन फास्टिंग आप इस तरह से complete कर रहे हैं बिल्कुल मदद मिलेगे आपको fat loss में आपको मिलेगा आपको सब benefits मिलेंगे इंटर्मेटन फास्टिंग के अगर आप 16 गंटे का फास्ट कर रहे हैं तो बिल्कुल मिलेंगे अब यह अपने इस बाउट आपका individual preference ठीक है कि अगर आपको फिजबल लग रहा है कि आप breakfast personally for me मेरे लिए बहुत अगर आपके लिए यह काम नहीं कर रहा है तो बिलकुल आप डिनर स्किप कर सकते हैं तो अब मेरे साथ problem क्या हो जाता है this is personally what I think कि breakfast skip करने से मुझे वो freedom मिलता है to go out with friends and family and to be able to enjoy that right तो सिर्फ यह एक ग्राइप है कि थोड़ा सा अगर आपको family के साथ शाम को जाना है दोस्तों के साथ शाम को जाना है that will create a restriction आपके लिए क्योंकि ने breakfast कर लिया है लंच कर लिए आपने calories consume कर लिए now when you go out right it's all about आपका social life जो है उसके बारे में ठीक है benefits आपको पूरे मिलेंगे यह आपका personal preference है कि आप किस वक्त करते हैं ठीक जैसे अब बहुत बार हफते में दो से तीन बार में आपने आपके लिए तो बस यही एक जो रहती है मेरा एक फ्रेंड है जो लेता है वह खुद कैसे करता है मैं उसका अप्रोज बताता हूं वह सुबब बीच में लंच नहीं करता है कुछ नहीं एनीधेंग राइट आपके सोशल लाइफ थोड़ी सी हो सकता है उसमें थोड़ी से कुछ अब आप फ्रेंड्स के साथ जाएंगे फैमली के साथ जाएंगे यूट लाइक तो इंज़ोए है यूट लाइक तो इनो इट गूट फूट हैब रेक्रेशनल द्रेंग्स वन और टूट्रेंग्स और वटेवर तो बस यह एक डिसद्वांटेज है जो मुझे फील होता है कि मेरे हिसाब से वह सूट नहीं होगा मुझे तो मैं अपना जो पूरी क्यालरीज है आई कीप लेट पर लेट इन देंग राइट सो मेरा अप्रोच यह आपका अप्रोच कोई भी हो सकता है ब्रेक्फस्ट डिनर पुरा दिन फास्ट रैक्फस्ट लंच स्किप ड़नर विलकुर तो यह चीज है परसनल प्रेफरेंस पे है रहाओ व वूड यू लाइक तो प्रोग्रम यह कोई रिटन रूल नहीं है कि आपने से ब्रेक्फस्ट ही स्किप करना है आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर सकते हैं अगें यह परसनल प्रेफरेंस है जो भी आपको सूट करता है विचेवर वेयू आप चूज कीजिए और बेनेफिट में कोई प्रोब्लम नही कर दो हैं इस तो देख रहे हैं और आपने अभी तक सबस्क्राइब नहीं किया है तो तू सब्सक्राइब बिकॉस हम लोग एवरी वीक छे वीडियों करते हैं तीन टॉपिक्स दोनों लैंगविज उपने हिंदी और इंगलिश में राइट तो दू सब्सक्राइब आफ ठीक क्या आप से विडर लेता हो रहा है इस वीक के साइन अफ उन्दिल नेक्स थाम अटिल नेक्स थाम नेक्स थाम बाए